हेलो दोस्तों, और बहुत सारे लोग हैं जो व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं और बहुत लोगों ने टेलीग्राम पर और बहुत कुछ ने कॉल भी किया है। तो देखो, सबके कॉल मैं नहीं उठा सकता, ये नेचुरल सी बात है। मेरी कोशिश रहती है कि जो ऐसे मुद्दे हों जो कि सार्वजनिक मुद्दे हों उनको मैं रिकॉर्ड कर दूं। तो अधिकांश के पास एक ही है कि देखिए, आप कोई पहले व्यक्ति नहीं है, you are not single one who is not selected. आप कोई पहले व्यक्ति नहीं हैं जिनका कि BPSC प्री में नहीं हो पाया प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में। बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनका कि सिलेक्शन नहीं हुआ। सिलेक्शन नहीं हुआ तो उसको लेकर के बहुत हाई तबाह मचाने की ज़रूरत भी नहीं है। वैसे भी हम लोग जानते हैं कि 10 गुना रिजल्ट ही आया है। जैसे नियम जो बनाया गया, प्री का रिजल्ट जो होता है वो 10 गुना रिजल्ट ही होता है, कम से कम 20 गुना होना चाहिए, या टोटल जो जितने लोग उपस्थित होते हैं उनका 10% भी अगर रिजल्ट होता तो बहुत अच्छा रहता। लेकिन बिहार सरकार की ये जो पॉलिसी है ये थोड़ी सी बेकार है। अगर हम देखें, अगर मैं अपने तरीके से देखूं, अगर अपना एनालिसिस करूं, अब मैं काबिल हो चुका हूं कि मैं इस तरह के एनालिसिस कर सकता हूं, तो मैं देखता हूं कि प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन जो है वो क्या है, वो बस एक एग्जामिनेशन है सीरियस से नॉन सीरियस एस्पिरेंट को हटाने की। तो जितने सीरियस एस्पिरेंट हैं उनकी संख्या हम लोग देखें तो इसमें क्या होता है, तुक्का भी चलता है और चला भी है। तो वैसे कंडीशन में कि ज़्यादा अच्छे योग्य अभ्यर्थी चुने चुने जाएं, इसलिए क्या करना चाहिए, दायरा थोड़ा बड़ा होना चाहिए कि जो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशंस में अच्छे लोग आए, सेलेक्ट होकर के जो एग्ज़ाम दे और अच्छे अधिकारी बने। मैं तो बगलिंग और इधर उधर की बात ही नहीं कर रहा और अभी करूँगा भी नहीं इस वीडियो में। तो मैं अपने टॉपिक पे पहले आता हूँ कि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ BPSC 68 में, अब क्या क्या करें अब वो, ठीक है। तो देखिए, ये कोई अनहोनी चीज़ नहीं है। उनको जो है ना, सबसे पहले तो आने वाले समय में 69 BPSC एकदम सर पे है। 30 सितंबर उसकी डेट डेट दी गई है, 30 सितंबर को, ठीक है, 30 सितंबर उसकी डेट दी गई है। 30 सितंबर के करीब करीब वो एग्जामिनेशन हो जाएगा। सामान्य सा चीज़ है, कोई अनहोनी थोड़ी है। तो सब लोगों को क्या चाहिए कि सब लोग को चाहिए एज जिनका बाकी है, जिनका एज बाकी नहीं है उनका अलग इशू है, तो वो एक दो लोग ही हैं, तो वो भी हमारे लिए बहुत खास है। तो उनको भी मैं बोलूँगा कि ऐसी बहुत सारी वैकेंसी आती है जिसमें कि एज में छूट दी जाती है, और इतने साल के हो गए तो आपको ना अल्टरनेट जो है वो व्यवसाय या अल्टरनेट रोज़गार जो है वो देखना चाहिए। और सबसे अच्छा मैं बताऊं कि अगर आप योग्य हैं और आपका बहुत बार बार हो होके सिलेक्शन नहीं हो पाया है, तो यकीन मानिए कि आपसे बढ़िया जो टीचर है ना वो कोई हो नहीं सकता है। आप अगर बच्चों को पढ़ाएंगे ना तो वो बच्चे का लर्निंग जो होगा वो नेक्स्ट लेवल का होगा। आप अगर इंटरव्यू तक गए हुए हैं कई बार, या एक बार दो बार, या आपने दो तीन बार मेंस लिखा हुआ है और किसी कारण से आपका प्री में सिलेक्शन नहीं हुआ और आपकी एज निकल गई, तो आप एक अच्छे शिक्षक बन सकते हैं, बहुत बढ़िया शिक्षक, इतना बढ़िया कि जिसमें कि दाल रोटी तो आराम से चल जाएगा, दाल रोटी का आपको कभी समस्या नहीं होगा। और असल चीज़ क्या है भाई, करप्शन नहीं करना है लाइफ में, कूल लाइफ जीना है, तो दाल रोटी आराम से चले, बढ़िया लाइफ एकदम चकाचक रहेगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी कि पहले व्यक्ति नहीं है आप जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, ढाई लाख लोग मान के चलते हैं एग्जामिनेशन दिया था, तीन हज़ार के करीब करीब रिजल्ट आया, तो लाखों में लोग हैं जिनका कि सिलेक्शन नहीं हुआ, तो वो क्या करेंगे? अरे आगे के फिर एग्जामिनेशन दे सकते हैं तो उसकी तैयारी करें, अल्टरनेट जॉब देखें, अल्टरनेट कमाई के साधन देखें, जो अपने शौक़ है उसके ऊपर ध्यान दें, एकदम कूल रहें। आज मेरी बातचीत हो रही थी एक विधानसभा में आ, कोर्ट में पोस्टेड है एक हमारे सहयोगी छोटे भाई जैसे, और बहुत नज़दीकी भी हैं वो, तो उनसे हमारी बातचीत हो रही थी। तो जब उनसे बातचीत हुई हो रही थी तो उनका जैसे कि ना पीटी में रिजल्ट नहीं हुआ, वो इतना कूल थे वो, बोले भैया क्या हुआ नहीं हुआ तो ऐसे। तो जो नए लोग होते हैं ना वही ज़्यादा छाती पीटते हैं, हाय तौबा मचाते हैं, या जिनका पिछले साल एक दो बार हो गया प्री इस बार नहीं हुआ, वो ज़्यादा परेशान होते हैं। तो देखिए परेशान होने जैसा कुछ नहीं है, ये रिजल्ट ही है, ये आपका पूरा लाइफ नहीं है। ये क्या है, एक छोटा सा रिजल्ट है। इसमें एक क्या है, रोल नंबर है। जिनका सिलेक्शन हो भी गया वो भी श्योर नहीं है कि उनका मेंस निकलेगा या उनका इंटरव्यू तक जाएंगे वो, क्योंकि इसमें से भी तो छटना है, साढ़े तीन सौ ही तो पोस्ट है, इसमें से भी तो छटना है लोगों को। जो तीन हज़ार पैंतीस सौ जो रिजल्ट है उसमें से देखिए कितना हो गया, देखिए ये पैंतीस सौ मान लेते हैं रिजल्ट रफ में, तीन सौ पचास लोग जाएंगे, फाइनली सेलेक्ट होंगे, तो बाकी क्या जीरो पाँच पाँच दस तीन कितना हो गया, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, ठीक है, तीन एक चार, तीन हज़ार एक सौ पचास लोग जो है जो यहाँ सेलेक्ट हुए हैं वो भी तो बाहर आ जाएंगे, ठीक है। और सोचिए इनके ऊपर क्या गुजरेगी, कुछ लोग तो इंटरव्यू में भी जाएंगे और इंटरव्यू में भी एक या दो नंबर से बाहर आएंगे। मैं इन सब तकलीफ़ों से मैं खुद गुजरा हूँ, गुजर चुका हूँ कई कई बार, इसलिए मुझे सब चीज़ का अनुभव है। ये सब माया मोह है और कुछ नहीं है, इसमें ज़्यादा तो पढ़ना नहीं है, ठीक है। ये क्या करें, सिलेक्शन नहीं हुआ, छाती पीटने से अच्छा है एज फेवर में तो 69 की तैयारी करनी है ढंग से। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि अपने तरफ से पूरा मटेरियल हर चीज़ मैं लेकर के आऊँ और सब कुछ दूँ मैं, जितना मैं दे सकता हूँ उतना मैं दूंगा। सब लोगों के लिए बहुत सारी सेवाएं होगी ना, हंड्रेड परसेंट सेवा लगभग फ्री ही होगी, लगभग लगभग। सिर्फ मेंस आंसर राइटिंग के लिए मैं चार्ज कर रहा हूँ, जिसकी क्लासेस शुरू करूँगा, क्योंकि आंसर राइटिंग मैं अकेले नहीं करूँगा, जो बाकी लोग आएंगे ना, फिर पता है लोग बड़े चिल्लाते हैं बाद में कि हमसे काम करवा लिया पैसा नहीं दिया। ये कई बार होता है। कई बार जैसे कि भलाई के काम में भी हमने लोगों को बोला आइए इसमें से कोई पैसा वैसा नहीं होगा, ये भलाई का काम है, आ जाइए सब साथ में। सब लोग आ तो गए साथ में, लेकिन बाद में ये ना बड़ा रिस्क रहता है कि बाद में लोग बहुत पलटते हैं। तो इसलिए भाई जो जो लोग चेक करेंगे तो उनको जो अमाउंट होता है उनका, उनको देने के लिए हम कुछ मिनिमम चार्ज लगाएंगे, ज़्यादा बच्चे नहीं लेंगे। अगर सौ तक स्टूडेंट्स हैं ना तो सौ तक का ही मैक्सिमम है, और जो इसका चार्ज है वो भी कम ही रखना सही रहेगा। तो हम दो तीन लोग हैं जो अधिकारी हैं, जो पहले से पोस्टेड हैं और जो एकेडमिक से जुड़े हुए हैं, हम उनको ही बुलाएंगे जो कंटेंट बनाते हैं और कंटेंट को कई बार चेक करते हैं। और कई BPSC में जो कॉपी चेक करते हैं वो अधिकारी भी, वो जो चेक करने वाले प्रोफेसर भी संपर्क में हैं, तो उनका क्या नाम वाम रिवील करने की अभी ज़रूरत नहीं है। तो उनसे भी एक बार कॉपी आपकी चेक करवाएंगे, और जो इंडिविजुअल जो लोग होंगे ना उनको बताएंगे भी कि उनकी कॉपी जो है वो किन से चेक हुई है। तो उसका फीस उस अभी हम लोग तय कर रहे हैं, तो फीस उस रखेंगे, लेकिन सिर्फ कॉपी चेक करने का, क्वेश्चन वगैरह जो कुछ मिलेगा सबको मिलेगा, सबको मुफ्त ही मिलेगा, उसके लिए कोई चार्ज अलग से नहीं लिया जाएगा। ठीक है, वो चूँकि कॉपी चेक करने में पे पेमेंट करना मजबूरी होता है, आप समझ रहे होंगे, नहीं तो मेरी इच्छा रहती है हमेशा ये सब चीज़ें मुफ्त हो। फिर उसमें जैसे कि और भी कई सारे सेक्शंस हैं, उसको भी हम लोग देखेंगे। और जो लोग अभी तक मेरे छात्र हैं, रहे हैं कभी भी, उन सब लोगों को चाहिए कि अब अगर प्री अगर उनको देना है, बारह ही लोग अभी तक हैं, दो लोग और बढ़े, चौदह लोग हो गए हैं जो कि हमारे इस कम्युनिटी से हैं और जिनका सिलेक्शन हुआ है प्री में। और ये संख्या थोड़ी सी हो सकता है एक दो और बढ़ जाएगी। और जो लोग अभी हैं उन लोग को माया मोह त्याग करके, जिनका प्री में हुआ सिलेक्शन उनको भी, और जिनका नहीं हुआ जो आगे देंगे एग्जाम उनको भी माया मोह को त्याग देना चाहिए। अब समझ रहे हैं मैं क्या कर रहा हूँ भाई। माया मोह क्या क्या है पहले बताता हूँ। घरेलू इशू, घरेलू इशू, घरेलू इशू बहुत सारा, चाचा ताऊ की समस्या, किसी ने ज़मीन दखल कर लिया है, कोई और इशू चल रहा है, तो ये समस्या हो गया। इसके अलावा पार्टनर्स इशू, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का चक्कर, ठीक है, या मैरिड हैं तो पति पत्नी के झगड़े, ये सब वो सब, ये सब फालतू का चीज़ है, ये सब कोई मतलब का नहीं है, ये सबको ध्यान ही नहीं देना है। कोई और काम करते हैं तो उनका ऑफिस का तनाव या और इश्यूज है, इस तरह के बहुत सारे बहाने होंगे जो लाइफ में बनाने के लिए काफ़ी है। तो उन सबको दूर रखना है, उन सबको छांट देना है, जितना माया मोह है उन सबको हटा देना है। देखिए पर्सनली मैं जो है ना, मैं जो बच्चों को पढ़ाता हूँ तो मुझे ना रोज़ दिमाग को खाली करना पड़ता है। बहुत दुनिया भर का पचरा होता है जिसमें मैं पढ़ता ही नहीं हूँ। मैं ऐसा व्यक्ति नहीं हूँ जो किसी का फ़ोन देख के ना उठाऊँ, लेकिन ऐसा फ़ोन जो मुझे तनाव दे, मुझे परेशान करे, ऐसे फ़ोन को अब मैं इग्नोर करने लगा हूँ कि भैया मेरे बस करो, बहुत दिमाग लगता है बच्चों को पढ़ाने के लिए। और फिर जो मैं इंस्टीट्यूशन में पढ़ाता हूँ तो सभी बच्चे को प्रॉपर समय देता हूँ। तो हमारे पास क्या है, पहली क्लास का भी बच्चा है, फर्स्ट क्लास का भी बच्चा है, ठीक है, कॉम्पिटिटिव क्लास के भी हमारे पास बच्चे हैं। सबको देखना होता है, मुझे रेगुलर वे में देखना होता है अच्छे तरीके से, और मैं उसी में इन्वॉल्व भी रहता हूँ। ऐसा नहीं है कि कॉम्पिटिटिव बैच को पढ़ाता हूँ तो पहले क्लास का बच्चा आया तो उसको दो तीन चार पाँच या बीस का पहाड़ा नहीं लिख के देता। ये सब काम करता हूँ मैं, बी-, बीस का पहाड़ा, नौ का पहाड़ा, सब कुछ मैं लिख के बच्चों को देता रहता हूँ और सभी को पढ़ाता हूँ। मैंने इसी में अपना मन रमा लिया है। तो इसके लिए दिमाग को खाली रखना ज़रूरी होता है। तो एक निगेटिविटी से हमेशा लोगों को बचना चाहिए। किसी की पीठ पीछे निंदा जो लोग करते हैं ना, वो जीवन में आगे नहीं बढ़ पाते हैं। उसके पीछे ये होता है कि उनका काफ़ी ज़्यादा वक्त जो होता है ना, दिमाग इन्हीं सब चीज़ों में उलझता है। तो स्टूडेंट्स को किसी के पीठ पीछे निंदा नहीं करनी चाहिए। क्रिटिकल एनालिसिस क्या बोलते हैं, मुँह जुबान पे कुछ बोलना है तो बोल दीजिए, लेकिन पीठ पीछे नहीं। नहीं हुआ सिलेक्शन, इसको लेकर के भी किसी को मत कोसिए। नहीं हुआ तो नहीं हुआ, ठीक है, आगे हम लोग करेंगे। बार बार रोते रहने से ना क्या होता है, जो फ़ायदा नहीं है उसका किसी भी किस्म का, लंबे समय का नुकसान ही है। तो हमें नुकसान से बचना है, ठीक है, नुकसान से बचना है। 68 में नहीं हुआ, क्रॉस करिए 68 को, है ना। और जिनका हुआ BPSC 69 में सिलेक्शन, ठीक है, जिनका सिलेक्शन हुआ BPSC 69 में, अब इसको ऐसे पढ़िए, ठीक है, इरेज कर दीजिए इस कहानी को, इस कहानी को ख़त्म कर दीजिए, ठीक है ना। अब क्या करें, ठीक है, अरे भाई अभी मौका है, तैयारी करिए, क्या चीज़ का, ठीक है। अब देखिए, अब ये सही है, ठीक है, जिनका सिलेक्शन हुआ BPSC 69 में, थोड़ा पेन अच्छा ले लें, हाँ ये ले लें, है ना, ये रहा 69, ठीक है, इस पे अब ध्यान दीजिए, ठीक है। छोड़िए माया मोह को, क्या रखा है माया मोह में, क्या रखा है गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के चक्कर में, क्या रखा है जो किसी से झगड़ा करने का, क्या जरूरी है ज़मीन जायदाद के लफड़े में उलझने का, क्या जरूरी है यहाँ वहाँ घूमने का, छोड़ दीजिए, बदल दीजिए कहानी, ठीक है। 68 की कहानी ख़त्म हुई, अब कहानी शुरू हुई 69 की। अब क्या करें, अब तो बस मेंस की तैयारी, ठीक है, जिनका नहीं हुआ 68 में तैयारी, वो क्या करें, मेंस की तैयारी। वो क्या है कि बस आंसर राइटिंग वाले सेक्शन में वो ना आए, मतलब मैं उनकी कॉपी वगैरह चेक करने का हिसाब किताब नहीं होगा, तो उसके लिए मैं फिर लेकर के आऊँगा। तो जिनका सिलेक्शन हो गया है उनको आंसर राइटिंग और बाकी चीज़ों पे पूरा ध्यान देना चाहिए। कुछ मटेरियल चाहिए, जो कुछ भी चाहिए, किस तरह का मटेरियल बनना चाहिए, क्या होना चाहिए, कौन-कौन से क्वेश्चन आएंगे, तो पूरा अनुभव है। और हमारे पास एक छोटी सी टीम भी है, तो हम उनकी मदद करेंगे। हिंदी और इंग्लिश दोनों में उनको प्रश्न पत्र वगैरह सब उपलब्ध कराएंगे सॉल्यूशन के साथ। तो चलिए, समय के साथ साथ उपलब्ध कराते रहेंगे। तो हम लोग फिर मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, मिलते रहेंगे, बातचीत वगैरह करते रहेंगे आपस में। तब तक के लिए बाय बाय।